Hello बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई को भी अच्छे से कंटिन्यू कर रहे होंगे। आज की वीडियो क्लास के अंदर हमने वैसे मॉडल टेस्ट पेपर पहले ही डिस्कस कर लिया है। मैं ये वीडियो सिर्फ इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए बना रहा हूँ, तो क्वेश्चंस इंग्लिश मीडियम के लिए डिस्कस करेंगे, तो हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए ये वीडियो नहीं है, तो अपना टाइम वेस्ट मत कीजिएगा, ठीक है। वैसे आपने देख लिया होगा ये वीडियो। ओके, चलो तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए मॉडल टेस्ट पेपर को डिस्कस कर रहे हैं जो राजस्थान बोर्ड ने अभी ही जारी किया था, मतलब जारी तो किए हुए डेढ़ दो महीने हो गए। देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अगर हम देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, F is the force between two charges. एक मिनट ये चेंज कर लेता हूँ मैं, ठीक है। If the distance between them is tripled then the force between the charges will be. बहुत सिंपल है, क्या बोल रहा है, लेट सपोज करो दो चार्ज हैं आपके पास में और उन चार्ज के मिड में फोर्स एफ दे रखा है, that is K Q one Q two divided by R square, इतना ही है, ठीक है। अब वो बोल रहे हैं if the distance is tripled, अगर डिस्टेंस को क्या कर दिया जाए, ट्रिपल्ड कर दिया जाए, तो मैं एफ डैश बोल रहा हूँ नया फोर्स, ठीक है, new force, that will be K Q one Q two divided by three R. Tripled कर दिया ना आपने, थ्री टाइम्स ऑफ इनिशियल कर दिया, और उसका क्या किया, स्क्वायर करो, it will be K Q one Q two divided by nine R square. थोड़ा सा यहाँ पर आप देखें, that is the initial force F, और ये एफ में किसका डिवाइड जा रहा है, नाइन का डिवाइड जा रहा है, ठीक है। तो the new force will become one by nine time of initial, ठीक है, C is the correct one, done हुआ। और वैसे भी डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखो सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये two resistances wire A B are made of same material. अगर मटेरियल सेम है बच्चों तो रजिस्टिविटी सेम होगी, ये बात ध्यान में रखें। Wire A has twice the length and twice the radius of B. अब थोड़ा सा समझिएगा, रजिस्टिविटी दोनों का सेम है क्योंकि सेम मटेरियल के हैं। फिर वायर ए का length, length of wire A is twice of length of wire B, ठीक है, and the radius of wire A is just twice the radius of wire B. यही तो बोल रहा है। The ratio of resistances of A and B will be. अब आपको रेजिस्टेंस का रेशियो देखना है, तो हमने बोला resistance of A divided by resistance of B, और रेजिस्टेंस का फॉर्मूला पता होना चाहिए, R is equals to rho L divided by A होता है बच्चों, है ना। And what is A?
ए क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो मैं उसी अकॉर्डिंग वैल्यू पुट करूंगा। तो मैंने लिखा आर ए के लिए वैल्यू लिख रहा हूँ, आर ए के लिए क्या, रो ए, फिर length of A divided by pi R A का square, that will be R A square divided R B. R B क्या होगा, rho B L B divided by pi R B का स्क्वायर। ऐसा ही है, जो कट रहा है पहले उसे हटाओ, पाई से पाई कैंसिल, ठीक है। आर बी जो है वो न्यूमरेटर में जाएगा, तो it will like L A R B square divided by L B R A square. Mathematics ही कर रहा हूँ, इसके अलावा और कुछ भी नहीं किया है अभी अपन ने, ठीक है। चलो क्या होने वाला है देखो, एल ए, एल ए अगर आप देखेंगे it will be two L B into R B square as it is divided by L B and R A, R A is two R B, two R B it means it will be four R B square, यही होगा। हम्म? एल बी से L B cancel, R B square से आर बी स्क्वायर कैंसिल। मेरे हिसाब से आपको रेशो पता चल रहा है वन बाई टू है ना, it will be one by two. Done हुआ ये। हम्म, चलो तो फॉर्मूला दिमाग में रहेगा, क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट वन देखें, थर्ड वन, लेंज लॉ गिव्स, ये बात ध्यान में रखें, लेंज लॉ जो इंड्यूस्ड करंट है उसका डायरेक्शन प्रोवाइड करवाता है और एनर्जी कंजर्वेशन लॉ को फॉलो करता है, ठीक है। तो it gives the direction of induced current, B is the correct one, ठीक है। नेक्स्ट वन देखें, the correct relation between magnetic susceptibility and permeability. Magnetic susceptibility chi M या काई आप लिख लीजिए, काई एम लिखा हुआ तो काई एम लिख लेते हैं, and permeability that is mu R. तो mu R is equals to one plus chi M, इसका एक अच्छा खासा डेरिवेशन था। तो यहाँ से अगर आप काई एम देखते हैं that will be mu R minus one, मेरे हिसाब से तो यही है, A will be the correct option, ठीक है। पता चल रहा है ना, मैच कर पा रहे हो आप। आगे देखो फिफ्थ वन क्या बोल रहे हैं, If mu naught and epsilon naught are the permeability and permittivity of free space respectively, then the speed of electromagnetic wave in a vacuum will be. अब अच्छा सवाल है ये, बहुत बढ़िया सवाल है। देखो C आपने पढ़ा होगा, C is equals to one upon mu naught epsilon naught और उसका रूट होता है। याद आ रहा है वैक्यूम के अंदर हम यही तो लिखते हैं, हम्म? तो ये ध्यान में रखना। और अगर यही मीडियम में आता, what is the velocity of electromagnetic wave into medium, it will be C divided by Mu R epsilon R, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट वन, सिक्स वन देखिए, the momentum of a photon having frequency nu. Momentum क्या होता है? Momentum is equals to mass into velocity, है ना। और फोटोन के लिए वेलोसिटी सी होती है बच्चों, ये ध्यान में रखिएगा। तो अगर मैं बात करता हूँ तो आपको याद हो तो M C square is equals to H nu लिखा था। डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस याद आ रही है, नहीं याद आ रही? हाँ, फिर वहाँ पर अपन ऐसा लिखते थे एम सी इंटू सी, लिख सकते हैं ना एम सी स्क्वायर को, और यहाँ पे एच न्यू को H C divided by lambda, C से सी कैंसिल कर दो बच्चों, हो सकता है। चलो, momentum P is equals to H divided by lambda, होता है नहीं होता है, ये एक तरीका है, है ना। ओहो, हमें फ्रिक्वेंसी के टर्म में निकालना था, हमें फ्रिक्वेंसी के टर्म में निकालना था, तो मैं ऊपर वाले को वापस से लिख देता हूँ, M C into C is equals to H nu. ये तो मोमेंटम लिख दिया, पी इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, H nu divided by C. हम्म, देखो कोई ऑप्शन मैच कर रहा है, सी मैच कर रहा है, ठीक है। चलो next one, seventh one, which of the following element is the donor type impurities. Donor type मतलब जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करे वो वाले इम्प्योरिटी आपको पता होनी चाहिए, मतलब एन टाइप वाले इम्प्योरिटी। तो आपकी सरकार ये बात ध्यान में रखिएगा, आर्सेनिक, एंटीमनी एंड फास्फोरस, ठीक है, ये डोनर टाइप इम्प्योरिटीज है, है ना। तो ये मेरे हिसाब से पी सही है। फिर देखो आगे eighth one, the average value of alternating current for a complete cycle is, average value zero होती है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। R M S value I M divided by root two होती है। Next one, ninth one, toroid of radius ten centimetre, R दिया हुआ है टोरोइड के लिए, तो और टोरोइड में आर इंपॉर्टेंट होता है बच्चों। टेन सेंटीमीटर मतलब टेन की पावर माइनस वन मीटर लिख सकता हूँ क्या? इसमें दिक्कत है किसी को? अरे आर का वैल्यू ऐसा कुछ लिख लो बच्चों, टेन सेंटीमीटर था, मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड का divide, it will be one by ten. One by ten को क्या लिख सकते हैं, ten to the power minus one. Has thousand turns, has thousand turns, N का वैल्यू, कैपिटल एन का। A current of point one ampere, I is equals to zero point one ampere, zero point one it means ten की power minus one ampere is flowing into it, then the value of intensity of magnetic field at its axis will be, इसके एक्सिस में मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा? तो हमने बोला B is equals to mu naught capital N into I divided by two pi R. मेरे हिसाब से फॉर्मूला पता है आप सभी को टॉरॉइड का, है ना। चलिए काम करें, तो it will be like this, mu naught that is four pi into ten to the power minus seven ठीक है। एन टेन के पावर थ्री, अरे थाउजेंड को लिख सकते हैं ना टेन के पावर थ्री, आई टेन के power minus one, two pi as it is, R ten के पावर माइनस वन, दिखाई दिए। टेन के पावर माइनस वन से टेन के power minus one cancel, two pi से अगर मैं इसको कैंसिल करता हूँ तो यहाँ पे टू आ जाएगा, और इसको सॉल्व करेंगे तो टेन के power minus four, A is the correct option. दिखाई दे रहा है, हम्म, डन हुआ ये। चलो फिर नेक्स्ट वन देखो, अब फिलिंग द ब्लैंक्स है हमारे पास में। देखो क्या बोल रहा है, electric potential at infinity is due to a point charge. किसी भी पॉइंट चार्ज के कारण पोटेंशियल कितना होता है, के क्यू डिवाइडेड बाय आर होता है। और अगर मैं यहाँ पर आर की जगह इनफाइनाइट रख दूँ तो वन अपॉन इनफाइनाइट मेरे हिसाब से ज़ीरो होता है, तो आंसर क्या आएगा बच्चों, ज़ीरो। ठीक है, इनफाइनाइट पे पोटेंशियल ज़ीरो होता है, ध्यान रखिएगा। The SI unit of intensity of magnetization, intensity of magnetization H, ठीक है, क्या होता है, एम्पियर पर मीटर, ये ध्यान में रखेंगे, है ना। चलो, induction furnace works on the principle of electromagnetic induction, किस पे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है इंडक्शन फर्नेस, है ना, ये ध्यान में रखना। इंड्यूस करंट उसके अंदर बन जाती है तो वो हीटअप हो जाता है और मटेरियल को हीटअप कर देता है, है ना। Through sorry polarization is the phenomena which shows that light waves are of which nature? Transverse nature. Transverse nature. Light waves का नेचर ट्रांसवर्स होता है, ये पोलराइजेशन ही बताता है, ठीक है। चलो next one, third one, right relation between intensity of electric field and electric potential. Intensity of electric field और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के अंदर आप आ, ये लिख लीजिएगा, V is equals to, sorry, E is equals to minus का D V upon D R लिख लो, नहीं तो V का तो फॉर्मेट थोड़ा सा लंबा चला जाएगा। आप ऐसा लिख सकते हैं, माइनस का D V upon D R is equals to electric field, ठीक है, ऐसा लिख लीजिएगा। अदरवाइज अब वेक्टर में अगर इसे डालना चाहें तो E vector is equals to minus D V upon D R और यहाँ पर आर कैप लगा दीजिएगा, कहीं कोई इशू वाली बात नहीं, ठीक है, आप ये लिख सकते हैं। वैसे तो ये भी ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है इसमें। समांतर पट्टिका का नामांकित चित्र बनाइए। समांतर पट्टिका का नामांकित चित्र, एक प्लेट प्लस की, और एक प्लेट कैसा बच्चों, माइनस की, इस प्लेट को क्या कर देना, ग्राउंड कर देना, और यहाँ से कोई भी लाइन आ रही है, ठीक है, ऐसा कुछ। ओ मैंने हिंदी में बोल दिया, सॉरी, आदत से मजबूर हूँ। Draw the label diagram of parallel plate capacitor, parallel plate capacitor, ठीक है। Okay, next one, a wire of resistivity lambda is stretched and its length is doubled, then what will be its resistivity. बच्चों ये बात ध्यान में रखना, resistivity is the property of material. तो अगर प्रॉपर्टी जो सॉरी मटेरियल अगर चेंज नहीं होगा तो रेजिस्टिविटी चेंज नहीं होगी, ठीक है। रेजिस्टिविटी दो ही चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है, एक टेम्परेचर के ऊपर और एक मटेरियल के ऊपर। तो मटेरियल चेंज हो ही नहीं रहा है स्ट्रेच करने पर, तो रेजिस्टिविटी भी चेंज नहीं होने वाली है, तो रेजिस्टिविटी भी तो सेम, तो हम बोलेंगे उसका रेजिस्टिविटी लैम्डा ही रहेगा। Answer will be lambda one second, ठीक है। What is Malus law? Malus law क्या होता है वो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। मेलस लॉ के लिए हम सिंपल सा इतना समझते हैं कि इंटेंसिटी ऑफ एमिटेड करंट या इमर्जिंग करंट, ठीक है, intensity of emerging current is directly proportional to the square of, अब ये थोड़ा सा मैं थ्योरी में लिख रहा हूँ, square of cosine of angle theta between polarizer and analyzer. Analyzer, Z E R E आएगा, एनालाइजर, ठीक है। ये क्या होता है, हम बोलते हैं कि इंटेंसिटी ऑफ एमिटेड लाइट या emerging light is proportional to the cos square theta, ठीक है। वापस से लिख देता हूँ, ये वन के अंदर चला गया। I is proportional to cos square theta होता है, ठीक है। सो I is equals to क्या लिखते हैं, I naught cos square theta होता है। अब ये इसको थ्योरी में कैसे डालते हैं, तो हम बोलते हैं इंटेंसिटी ऑफ लाइट, आई क्या है, इंटेंसिटी ऑफ इमिटेड लाइट या इंटेंसिटी ऑफ रिजल्टेंट लाइट लिख लो, इज प्रोपोर्शनल, इज प्रोपोर्शनल। अब किसके प्रोपोर्शनल है, थीटा का तो कोस और उसका स्क्वायर। तो हम बोलते हैं square of cosine of angle theta, है ना, कोसाइन ऑफ एंगल थीटा के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल। और वो थीटा बन किसके बीच में रहा है? एक पोलराइजर है और एक एनालाइजर है। दो तरीके के पोलराइड है, एक पोलराइजर पोलराइड है और एक एनालाइजर पोलराइड है। इन दोनों के एक्सेस के मिड में जो एंगल बनता है उस एंगल के क्या होता है, ये स्क्वायर के, सॉरी कोसाइन के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा, दैट इज मेलस लॉ। तो जब भी मेलस लॉ आए तो ये थोड़ा सा काम करके आए, I is proportional to cos square theta, I is equals to I naught cos square theta. ठीक है, फिर थ्योरी के अंदर इसी को बना करके लिखते हैं कि according to Malus law the intensity of resultant light emitting from the polaroids is directly proportional to the square of cosine of angle made up between polarizer and analyzer axes, या फिर बस इतना ही लिख दो। ठीक है, डन है इतना। चलिए next one, which place on the earth has the angle of dip 90 degree? Poles, magnetic poles. Magnetic poles के ऊपर क्या होता है, डिप एंगल जो है वो 90 डिग्री होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, predict the polarity of the capacitor for situation given in diagram. अब आपको पोलरिटी बताना है कि इसमें से कौन सा प्लस का है और कौन सा माइनस का है। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो मेरे हिसाब से आपने मल्टीपल बुक्स में देखा होगा। ठीक है, इसको करने का मैं सिंपल सा तरीका बताता हूँ। आप साउथ पोल को इस तरफ से पास लेकर के आ रहा हूँ, मैं इस तरफ से देख रहा हूँ, मेरी आँख इस तरफ है, मैं इधर से देख रहा हूँ। तो साउथ पोल को जब मैं इधर से पास लेकर के आ रहा हूँ तो इधर क्या बन रहा है, एस बन रहा है। ठीक है, एस बन रहा है, इसका मतलब करंट ऐसा जा रही है। तो करंट अगर ऐसा जा रही है B to A, B to A current जा रही है, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो ए से कहाँ की ओर भागेगा, बी की ओर जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन कहाँ अक्यूमुलेट कर रहा है, बी पे अक्यूमुलेट कर रहा है, यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा। और किस पर्टिकुलर सरफेस को उसने छोड़ दिया है, कहाँ से वो एमिट हुआ है, तो बी सरफेस से वो बाहर निकला है, तो B will be positive and A will be negative. तो आप लिख करके आएंगे A will be comparatively positive to the B, या फिर A will be positive and B will be negative plate of the capacitor. ठीक है, ऐसा लिख करके आ जाओ। ठीक है, नेक्स्ट देखो seventh one, arrange these radiation in the ascending order in the terms of frequency. अब आपको फ्रीक्वेंसी के टर्म में इन्हें अरेंज करना है। तो मैं ये चीज़ हिंदी में ही लिखता हूँ, लेकिन याद रखने के लिए सिंपल है। क्या भाई, जी एक्स पर देखो I am ready. जी का मतलब गामा, एक्स का मतलब एक्सरे, पर का मतलब अल्ट्रावायलेट यूवी, देखो का मतलब विजिबल, आई का इंफ्रा, एम का माइक्रो और आर का रेडियो, ठीक है। और ये फ्रिक्वेंसी का असेंडिंग टर्म है, ऐसे चढ़ रहा है फ्रिक्वेंसी, ठीक है। तो देखो रेडियो है क्या इसके अंदर? रेडियो है तो एक नंबर पे तो रेडियो ही लिखेंगे। फिर माइक्रो है इसमें, माइक्रो इधर दिखाई दे रहा है तो माइक्रो भी आएगा, तो दो नंबर पे माइक्रो ही आएगा। फिर इंफ्रारेड है क्या? इंफ्रारेड नहीं दिखाई दे रहा। विजिबल, विजिबल भी नहीं दिखाई दे रहा। यूवी अल्ट्रावायलेट दिखाई दे रहा है, तीन नंबर पे अल्ट्रावायलेट। और फिर एक्सरे दिखाई दे रहा है मेरे को, एक्सरे फोर्थ नंबर पे, सबसे लास्ट में एक्सरे। असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है ना, तो हमने क्या लिखना है, हमने ऐसे लिखना है। हम सबसे पहले लिखेंगे radio, then micro, then UV and finally we will write X-ray. That is the ascending order ना, ठीक है, सिंपल है। ओके, आगे देखो, eighth one, write truth table of the gate shown in figure. जो फिगर में गेट दिया हुआ है उसके लिए ट्रुथ टेबल लिखनी है। और ट्रुथ टेबल लिखना बहुत इजी हो जाता है अगर आपको गेट पता है कि कौन सा गेट है। अगर आप देखेंगे it is a NAND gate, ये नैंड गेट है, अंदर वाला तो एंड है और अगर यहाँ बबल लग रहा है तो फिर ये नॉट बन जाएगा। तो नॉट और एंड मिलकर के क्या बनाते हैं, नैंड बनाते हैं। तो आपको नैंड की ट्रुथ टेबल लिखनी है। नैंड की ट्रुथ टेबल कैसे बनाओगे? ए बी ए बी और y is equals to क्या होता है, ए डॉट बी का होल बार होता है, ठीक है। कुछ इसी तरीके से हम काम करते हैं, है ना। चलो zero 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 one one zero one one, ये पैटर्न ध्यान में रखिएगा। मैंने वैसे ज़ीरो टू थ्री तक सिर्फ वैल्यू लिखी है बाइनरी में। Zero into zero zero, zero into one zero, one into zero zero, one into one one, और यहाँ पे बार आ रहा है, यही तो आउटपुट है, this is the output, Boolean expression यही तो था। हुँ? तो अगर ऐसा है तो मैं लिखूंगा इसका उल्टा करो वन, इसका भी उल्टा करो one one zero, that is the truth table, खत्म किस्सा है, ठीक है। चलो देखो next one, establish relation between electric current and mobility. ये सिंपल सा है। देखो मोबिलिटी के लिए मैं बच्चों को हमेशा ये बताता हूँ कि करंट का एक फार्मूला ध्यान में रखो, I is equals to N E A V D, ठीक है। और वी डी आप सभी को पता होना चाहिए, क्या भैया, म्यू इज इक्वल्स टू होता है V D divided by E, so V D is equals to mu E. यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो तो I is equals to N E A और वी डी की जगह क्या लिखेंगे, म्यू ई। बताओ ख़त्म हुआ नहीं हुआ, हो गया ना। मोबिलिटी और करंट में ये रिलेशन दिखाई दे रहा है, दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल दिखाई दे रहे हैं अभी तो, ठीक है। चलो आगे देखो, मैं अभी वापस से हिंदी मीडियम वाला ही बोल जाता। Find out the magnitude of resistance X and the circuit as shown in figure when no current flows through resistance of 5 ohm. देखिए अगर आप इस सर्किट को तरीके से देखते हैं तो ये 5 ओम वाला, ये जो बीच वाला रेजिस्टेंस है, ये नॉर्मली गैल्वेनोमीटर के तरीके से आ रहा है। यहाँ पर गैल्वेनोमीटर लगाते हैं अपन व्हीट स्टोन ब्रिज में, वो बोल रहा है कि इसमें कोई करंट पास नहीं हो रही, मतलब गैल्वेनोमीटर में कोई करंट पास नहीं हो रही है, और गैल्वेनोमीटर में करंट पास नहीं हो रही, इसका मतलब है बैलेंस्ड कंडीशन है। बैलेंस्ड कंडीशन है तो हम क्या कॉन्सेप्ट लगाते हैं, R one divided by R two is equals to R three divided by R four. बताओ भाई, करते हैं नहीं करते हैं? R one that is X, R two that is two is equals to R three that is eighteen, eighteen and R four that is six. ये तो 3 टाइम्स हो जाएगा। मेरे हिसाब से एक्स की वैल्यू 6 ओम आ रही। बहुत सिंपल सवाल था, इतना सिंपल सवाल आ जाए तो बात ही क्या, पता चला है। चलो okay, next one, derive the expression for power factor in series LCR AC circuit. अब LCR सर्किट के अंदर पावर फैक्टर को कैलकुलेट करना अच्छा सवाल है, देखा जाए तो कोस फाई चाहिए हमें, ठीक है। तो मैं आपको बताऊं LCR के लिए ये याद रखो, इस तरफ आर, इस तरफ XL, इस तरफ XC, और इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा XL माइनस XC, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है ना। और फिर ऐसा कुछ करो और इधर पैरेललोग्राम बना दो, और पैरेललोग्राम का जो डायगोनल है वो Z को रिप्रेजेंट करेगा, और यहाँ पर एंगल फाई बना दीजिएगा, ठीक है। इस डायग्राम को देख करके आप कोस फाई को कैलकुलेट कीजिए। कोस फाई, कोस फाई क्या होगा, base divided by hypotenuse, base that is R, hypotenuse that is Z, ठीक है। और LCR सर्किट के अंदर Z क्या होता है बच्चों, root R square plus XL minus XC का whole square, that is cos phi, ठीक है। पता चला, इस तरीके से हमें काम करना पड़ेगा। LCR सर्किट के लिए तो कोस फाई यही होता है, है ना। डन है ये बात तो। चलो आगे देखो क्या बोल रहा है। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 7। देखो क्वेश्चन क्या है, ये ये बोल रहा है a light bulb and a open coil inductor are connected to AC source. दिखाई दे रहा है ये कॉइल है, एल दिया हुआ है, और ये बल्ब है, बल्ब आर होता है, ठीक है।
Through a key as shown in figure, आपको दिखाई दे रहा है। The switch is closed and after some time an iron rod is inserted into the interior of coil, interior of inductor, coil एक ही बात है। The glow of bulb increases, decreases or unchanged as the rod is inserted. Give your answer with the reason. देखो पहले तो ये समझिए कि ये सर्किट कौन सा है, तो इस तरफ आर है, इस तरफ एल है, तो सीरीज आर एल सर्किट है ये, series R L A C circuit है। तो आपको R L A C circuit का बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। क्या भाई, कि उसके लिए रिजल्टेंट वोल्टेज ये क्या होता है, दैट इज वी आर का स्क्वायर प्लस वी एल का स्क्वायर, ये होता है और उसका रूट होता है। ठीक है, ये ए सी का बात बता रहा हूँ बच्चों। और फिर मैं इसको लिखूँ तो वी आर जो है बच्चों, वी आर होता है आई आर, ठीक है, और वी एल जो होता है वो आई इंटू एक्स एल होता है। क्या होता है, एक्स एल होता है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे वैल्यू भी पुट कर सकता हूँ, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये ध्यान में रखना वो सोर्स को चेंज नहीं कर रहा है। सोर्स को चेंज नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये कांस्टेंट है, रिजल्टेंट वोल्टेज जो है वो कांस्टेंट है, है ना। चलिए, अगर एक चीज़ कांस्टेंट है यहाँ पर तो हमें मैथमेटिक्स ये बोलती है कि इनमें से कोई भी एक इंक्रीज होगा तो दूसरा डिक्रीज होगा, ठीक है, या फिर कोई डिक्रीज हो रहा है तो दूसरा इंक्रीज होगा, तभी जाकर के तो कांस्टेंट रहेगा। इस बात को समझिए। दैट सपोज करो मैं कांस्टेंट वैल्यू मान लेता हूँ हंड्रेड। अब हंड्रेड कैसे आ सकता है? हंड्रेड कैन बी एट्टी प्लस ट्वेंटी, एक ज़्यादा है एक कम। और अगर मैं इसको कम कर देता हूँ, इसको मैं सेवेंटी कर देता हूँ तो ये थर्टी हो जाएगा, इसको मैं सिक्सटी कर देता हूँ तो ये फोर्टी हो जाएगा, इसको मैं फिफ्टी कर देता हूँ तो ये फिफ्टी हो जाएगा, इसको मैं फोर्टी कर देता हूँ तो ये सिक्सटी हो जाएगा। पता चल रहा है, जैसे जैसे एक डिक्रीज हो रहा है दूसरा इंक्रीज हो रहा है। बात समझ में आई, क्लियर हुआ ये? चलिए अब थोड़ा सा टास्क समझते हैं। जैसे ही आपने इंडक्टर में आयरन रॉड को इंसर्ट किया, इंसर्ट करते ही इंडक्टर का जो म्यू था, म्यू क्या होता है, mu naught into mu R, वो म्यू इंक्रीज हो गया। इंडक्टर का मैग्नेटिक परमिएबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, ये ध्यान में रखिए, क्योंकि आयरन रॉड के पास में अच्छा खासा म्यू आर होता है। ठीक है, ये बात तो क्लियर है। आप चाहें तो किसी भी कॉइल के लिए म्यू का फॉर्मूला, सॉरी एल का फॉर्मूला लिख सकते हैं, मैं बता दूंगा, लेकिन पहला इम्पैक्ट समझिए कि जैसे ही आपने उसके अंदर आयरन रॉड को रखा, म्यू आर आ गया। म्यू आर आते ही उसका मैग्नेटिक परमिएबिलिटी क्या हो गया है, इंक्रीज हो चुका है। ठीक है, मैग्नेटिक परमिएबिलिटी इंक्रीज होने से क्या होगा, उसका सेल्फ इंडक्टेंस इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, सेल्फ इंडक्टेंस कैसे इंक्रीज हुआ, एक फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, mu naught N square pi R divided by two. जी कॉइल का सेल्फ इंडक्टेंस है, आपने पढ़ा होगा, सिक्स्थ चैप्टर में था ये। ठीक है, तो और जैसे मीडियम रख देते हो तो म्यू नॉट के साथ में म्यू आर और आ जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से एल इंक्रीज होता है। हम पढ़ते भी हैं कि एल को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, मीडियम को प्लेस करके, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को रख करके। ठीक है, तो जैसे आपने रॉड रखी, म्यू इंक्रीज हुआ, म्यू इंक्रीज हुआ तो सेल्फ इंडक्टेंस इंक्रीज हुआ, सेल्फ इंडक्टेंस इंक्रीज हुआ तो XL that is omega L, XL increase हुआ। एक्सएल अगर इंक्रीज हुआ तो वी एल इंक्रीज होगा नहीं होगा, वी एल विल इंक्रीज। और अगर वी एल इंक्रीज हुआ तो दूसरे को क्या होना पड़ेगा, डिक्रीज होना पड़ेगा। वी आर डिक्रीज होगा मतलब इसके अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कम होगा, और अगर इसका ड्रॉप कम होगा तो इट्स ग्लो विल डिक्रीज। बात समझ में आई, पता चला? रामायण बहुत लंबी, एक एक करके लिखोगे। Magnetic permeability will increase, self inductance will increase, due to which reactance will increase, due to which voltage drop across L will increase. This shows that voltage drop across R will decrease or bulb will decrease, which shows that the glow will decrease. ठीक है, तो अच्छा सवाल है। Show the label diagram of propagation of light in an optical fibre. मेरे हिसाब से सभी कर सकते हैं, बुक में सीधा सीधा दिया हुआ है, सीधा सवाल। नेक्स्ट देखो, a concave lens of focal length 30 centimeter is placed in contact with a convex lens of focal length 20 centimeter, then determine the focal length of combined lens. देखो क्या बोल रहा है, एक कॉनकेव लेंस है, एक कॉन्वेक्स लेंस है, तो कुछ ऐसा, एक कॉनकेव लेंस और इसको रख दिया एक कॉन्वेक्स लेंस के साथ में, कुछ इस तरीके का कॉम्बिनेशन बन गया। ठीक है, तो कॉनकेव का फोकल लेंथ मैं एफ वन लिख देता हूँ, दैट इज़ थर्टी सेंटीमीटर, और वो नेगेटिव का लिख रहा हूँ, आप सभी को पता है नेगेटिव की फोकल लेंथ होती है। ठीक है, और, अ, एफ टू कॉन्वेक्स है, कॉन्वेक्स का फोकल लेंथ कितना है, ट्वेंटी सेंटीमीटर है। ठीक है, तो रिजल्टेंट फोकल लेंथ क्या होगा, one upon F is equals to one upon F one plus one upon F two. अब देवताओं मेरे को ये बताओ ये सॉल्व होगा नहीं होगा? हो जाएगा ना बच्चों? हम्म, सॉल्व कर लीजिएगा प्लीज़, बहुत सिंपल है, अब इतना ही तो बचा है, एफ की वैल्यू कैलकुलेट करनी। ठीक है, चलो आगे देखो क्या बोल रहा है।
Tenth one, when an unpolarized light is incident on the boundary between two transparent medium at a particular angle of IB, then the reflected light is perfectly polarized, then prove that mu is equals to tan IB. एक बहुत अच्छा सवाल है। किस तरीके से इसे सॉल्व करते हैं तो हमें बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। क्या भैया, एक लाइट आई, अनपोलराइज्ड लाइट है, अनपोलराइज्ड लाइट कुछ ऐसी, ये अनपोलराइज्ड लाइट है, ठीक है, और जब ये आईबी एंगल के ऊपर आती है तो रिफ्लेक्टेड लाइट प्योरली पोलराइज्ड होती है, ठीक है, और इसका कुछ पार्ट दूसरे मीडियम में भी जाता है, है ना। ये लेकिन अनपोलराइज्ड लाइट है या पार्शियली पोलराइज्ड बोल सकते हो आप, ठीक है। ये वाला एंगल आर होगा, ये तो क्लियर है, हम्म? एक मिनट, ठीक है। और ये तभी पॉसिबल है जब इन दोनों के मिड का एंगल 90 डिग्री हो। ये वाली लाइट पोलराइज तभी होगी जब रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड दोनों के मिड में 90 हो, ठीक है। और ये रिफ्लेक्टेड लाइट है तो ये वाला एंगल आई बी ही होगा। ये ज्योमेट्री बता रहा हूँ मैं और कुछ नहीं बता रहा हूँ। तो इस तरफ वाला एंगल आई बी, दोनों लाइट रेज के मिड में 90 और ये वाला एंगल आर, ठीक है। तो ज्योमेट्री के अकॉर्डिंग I B plus 90 plus R is equals to 180 degree होना चाहिए। इसका मतलब I B plus R is equals to 180 minus 90, that is 90। तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, 90 माइनस आई बी होगा नहीं होगा, इतना पता चला। अब स्नेल्स लॉ लगा लो। स्नेल क्या बोलता है, mu is equals to sine I divided by sine R, यही होता है। आई की जगह तो आई बी पुट कीजिए, आई की जगह आई बी और आर की जगह क्या पुट कीजिए, 90 माइनस आई बी। देखो अपन ने अभी लिखा है, लिखा है नहीं लिखा है, ठीक है। और साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, ठीक है। तो it will be sine I B divided by cos I B. हम्म, और साइन डिवाइडेड बाय कॉस क्या होता है, टेन होता है नहीं होता, बताओ। Mu is equals to tan I B आ रहा है नहीं आ रहा है, आ रहा है, सिंपल सा है। और ये क्वेश्चन पूछा गया अभी, बहुत बार पूछा गया। हाँ, next one, the ratio of maximum and minimum intensities. Maximum मतलब ब्राइट फ्रिंज का इंटेंसिटी, मिनिमम मतलब डार्क फ्रिंज का intensity. In an interference pattern is four ratio one that determine the ratio of intensities of waves. अब आपको क्या दिया हुआ है वो देखो, आपको दिया हुआ है आई मैक्सिमम और आई मिनिमम, इनका रेशो कितना है, फोर रेशो वन। और determine the ratio of intensities of waves, मतलब I one divided by I two पूछ रहा है, कुछ ऐसा पूछ रहा है। हालांकि इसे डायरेक्ट किया जा सकता है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसका formula root I one plus root I two के हिसाब से भी लिख सकता हूँ, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो उससे करके भी देख सकते हैं। जो मेरे को अच्छा लगता है वो एम्पलीट्यूड से, वो कुछ ऐसा लिखा जाएगा। मैक्सिमम को लिख रहा हूँ, A one plus A two का whole square divided by K A one minus A two और उसका whole square is equals to four by one. K से के क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो A one plus A two divided by A one minus A two, मैं रूट ले रहा हूँ बच्चों दोनों तरफ, it will be two by one ना, two by one, cross multiply करो तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो it will be A one plus A two is equals to two A one minus two A two. बताओ मैथमेटिक्स ही समझ में आ रही है नहीं आ रही? सिंपल मैथ कर रहा हूँ और कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, है ना। चलो फिर ए वन को दूसरी तरफ लेकर के आओ, ए टू को इस तरफ लेकर के आओ। ए टू इस तरफ है माइनस का, तो दूसरी तरफ आते ही प्लस का हो जाएगा, तो two A two plus A two is equals to two A one minus A one, it will be three A two is equals to A one. It means A one divided by A two is equals to three by one. और आपको इंटेंसिटी निकालनी है बच्चों, इंटेंसिटी का रेशियो, तो I one divided by I two क्या होता है, के ए वन का square divided by K A two का स्क्वायर, के से के तो cancel, A one by A two का whole square, A one by A two का होल स्क्वायर मतलब नाइन बाई वन। ठीक है, इस तरीके से होगा ये सवाल, अच्छा सवाल। हाँ भाई, प्रकाश विद्युत प्रभाव, write the definition of these in photoelectric phenomena. Photoelectric effect के अंदर आपको इन दो चीज़ों का डेफिनेशन देना है। Threshold frequency, the minimum incident frequency for the emission of electrons from metallic surface. ठीक है, the minimum frequency required for the emission of electrons from metallic surface is known as threshold frequency. Formula लिख लीजिएगा, phi naught is equals to h nu naught, so nu naught is equals to phi naught divided by h, या फिर nu naught is equals to C divided by lambda naught, ऐसा भी लिख सकते हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं। Stopping potential, the negative potential given to anode plate with respect to cathode plate for which photoelectric current into the circuit becomes zero. ठीक है, the negative potential at which the photoelectric current becomes zero into the circuit is known as stopping potential, जो पता चल गया होगा। ठीक है, वी नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। चलो फिर इसके आगे नेक्स्ट वन देखो, Find the ratio of de Broglie wavelength of proton and alpha particle accelerated by the same potential difference. Same potential difference से अगर एक प्रोटॉन और अल्फा पार्टिकल क्या कर रहे हो, एक्सेलरेट कर रहे हो, तो उनका डी ब्रॉगली वेवलेंथ का रेशियो निकालना है। देखो क्या होगा, तो हमने लिखा lambda of proton divided by lambda of alpha, यही होगा। और थोड़ा सा ध्यान में रखना, mass of alpha is 4 times of mass of proton and mass of, sorry mass नहीं, charge, charge of alpha is twice of proton, ठीक है, कुछ ऐसा। तो मैं लैम्डा का फॉर्मूला लिख रहा हूँ in terms of potential difference, क्योंकि यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। चलो, तो वो फॉर्मूला क्या था, H divided by under root two M Q V. याद आ रहा है बच्चों, याद आ रहा है, नहीं आ रहा है? हम्म? तो ये प्रोटॉन के लिए, और ऐसा का ऐसा फॉर्मूला अल्फा के लिए भी तो लिखा जाए, तो H divided by mass of alpha, charge of alpha and potential, ठीक है। और दोनों का सेम पोटेंशियल है तो वी से वी कैंसिल, एच से एच कैंसिल, रूट से रूट मत काट देना बच्चों, कटता नहीं है रूट, ठीक है, ये जनरल मिस्टेक है। चलो काम करते हैं, तो it will be like that, 2 mass of alpha charge of alpha divided by two M Q, 2 से 2 भी कैंसिल कर दीजिए। मास ऑफ अल्फा क्या होगा, mass of alpha is 4 times of proton, तो हमने लिखा four M, and charge of alpha is twice of proton, that is two Q, और यहाँ पे एम क्यू ऐसा का ऐसा, एम से एम कैंसिल, क्यू से Q cancel, it will be root eight by one या two root two divided by one करके देख लो, आएगा तो यही। हम्म, पता चला, सिंपल क्वेश्चन है, बस आपको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। Next one, write 3 postulates of Bohr model, ये आएगा एग्जाम के अंदर, श्योर आने वाला, ठीक है। ये क्वेश्चन बोर मॉडल का, मतलब अगर ये यहाँ पे दे रखा है तो पॉसिबल है कि ऐसा का ऐसा छपा हुआ नहीं आए, लेकिन वो जो क्वांटम पॉस्टुलेट है ना, M V R is equals to N H upon two pi वाला, वो तो आएगा फिर, वो श्योर है वो आने वाला है, ठीक है। और एक रेडियस और एनर्जी, इलेक्ट्रॉन का रेडियस, सॉरी एटॉमिक जो ऑर्बिट है, इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट जिसे आप बोलते हो, जिसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, वो उसका रेडियस और energy of electron into the orbit, ठीक है, ये आएगा। तो ये थोड़ा सा तरीके से प्रिपेयर कर लीजिएगा, है ना। चलो, तो ये पॉस्टुलेट तो आपको लिख लेने हैं, तीनों पॉस्टुलेट लिख लीजिएगा, अच्छे तरीके से याद कीजिएगा उन्हें।
चैप्टर नंबर कौन सा एटम है, ठीक है, एटम है, 12 नंबर का चैप्टर आपका। फिर आगे देखो क्या बोल रहा है, hydrogen, sorry, the radius of innermost electron orbit of an hydrogen atom is this one, मतलब ए नॉट का वैल्यू दिया हुआ है, आर नॉट दिया हुआ है, कुछ भी लिख लो, 5.3 into ten to the power minus eleven metre, ठीक है। Determine the radius in these orbits, तो फॉर्मूला लिख लीजिएगा, R N is equals to sorry N square A naught, ये लिख लेना। एन का वैल्यू एक बार 2 रखो, ए नॉट का दिया हुआ है, एन का वैल्यू एक बार 3 रखो, तो एक बार 3 वाले में तो हो जाएगा नाइन ए नॉट और सेकंड वाले में हो जाएगा फोर ए नॉट, और ए नॉट के वैल्यू पुट कर लीजिएगा, मीटर लगा लीजिएगा यूनिट में, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखो सेक्शन सी, अब यहाँ से आपको खुद ही करना है, ठीक है, मैं आपको बस गाइड कर दे रहा हूँ। Write the definition of electric flux, electric flux आए तो डेफिनेशन के साथ में फॉर्मूला जरूर लिखिएगा, ई डॉट एस वेक्टर या ई डॉट ए वेक्टर, जो भी आपने याद कर रखा है ये जरूर लिख करके आइएगा डेफिनेशन के साथ में, ठीक है। The field lines passing perpendicular to the surface are known as electric flux, है ना। फिर derive the expression of intensity of electric field at a point due to uniformly charged straight wire of infinite extension by Gauss law. तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला कौन सा बच्चों, that was lambda divided by 2 pi epsilon naught R, या फिर आपने ये याद रखा होगा E is equals to two K lambda divided by R, ये वाला डेरिवेशन पूरा करना है। ड्रॉ द रिक्वायर्ड डायग्राम, आपको डायग्राम बनाना है, डायग्राम का एक नंबर दे रहा है वो। फिर Ampere's circuital law, next one seventeenth, Ampere circuital law formula जैसे ही आए क्या है, B dot D L line integral of magnetic field, ठीक है, for a close loop is equals to mu naught summation I, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। Derive the expression of intensity of magnetic field infinite long wire के लिए कितना भाई, बी निकालना था, बी कितना रहा था, mu naught I divided by wire के लिए ना टू पाई आर, वायर के लिए टू पाई आर आएगा, ठीक है। और ये छोटा सा डेरिवेशन है, बहुत छोटा सा डेरिवेशन है, मुश्किल से 8 लाइन का डेरिवेशन है, मुश्किल से। Next one, eighteen one, what is nuclear binding energy, interpret binding energy curve. Binding energy देखो, nuclear binding energy, the energy required to separate all the nucleons, nucleons of nucleus up to the infinite distance.
from each other, ठीक है। न्यूक्लियंस को सेपरेट करने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो भी बाइंडिंग एनर्जी, और न्यूक्लियंस को बाइंड अप करने के लिए इनसाइड द न्यूक्लियस वो भी बाइंडिंग एनर्जी। तो दोनों तरीकों से आप इसका डिफाइन कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर बाइंडिंग एनर्जी करो कौन सा, ये वाला भैया, binding energy per nucleon and atomic number, atomic mass number sorry, ये जीरो से चालू नहीं हो रहा, कुछ ऐसा ये वाला कर्व था, इसमें ये इंपॉर्टेंट है, एटॉमिक नंबर 56, एटॉमिक नंबर 56 पे एफ ही आता है, that is the most stable element, और उसके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन होती है 8.75 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। एनसीईआरटी में तो यही लिखा हुआ है, RBSE या किसी और किताब में लिखोगे तो 8.8 भी लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। फिर ये डी और ये तो आपको याद रखना पड़ेगा। पहले वाले में माइक्रोस्कोप पर पूरा काम कीजिएगा, माइक्रोस्कोप तो पूरा याद कर डालो, माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप तो पूरा याद कर डालो, ठीक है। और नेक्स्ट वाले में refraction through the spherical surface है, कौन सा वाला बच्चों, वो आपने ऐसा कुछ याद किया होगा, म्यू टू अपॉन, सॉरी यहाँ पे एन दिया हुआ है तो कुछ ऐसा याद किया होगा, N two upon V minus N one upon U is equals to N two minus N one divided by R. याद आ रहा है, इसका डेरिवेशन किया होगा आपने अच्छा खासा, कुछ इस तरीके का डायग्राम बनाया होगा। फिर यहाँ पे एंगल अल्फा लिखा था, यहाँ पे बीटा एंगल लिखा था, इस तरफ गामा एंगल लिखा था, इसको ओ पी क्यू, ये सी, ये आई, कुछ ऐसा काम किया था। इधर एंगल ऑफ इंसिडेंस, इधर स्मॉल आर किया था, ऐसा कुछ काम किया होगा ना, वो वाला डेरिवेशन पूरा करना है। इस तरफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन है, इस तरफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन टू है, ये यू था, ये डायग्राम बता रहा हूँ, इस तरफ आर था और ये आई था, ठीक है। चलो फिर लास्ट वाला, ये वाला मेरे को बकवास लगा ये सवाल, लेकिन ये एनर्जी बैंड जो है ना, डिफाइन एनर्जी बैंड गैप, ये फॉरबिडन एनर्जी गैप या एनर्जी बैंड गैप, ये आ सकता है, ये सवाल सही है। फिर इसके बाद में आप कंडक्टर, इंसुलेटर और क्या था, सेमीकंडक्टर, ठीक है, एनर्जी बैंड गैप के थ्रू इसको डिफाइन करने वाला ग्राफ भी ध्यान में रखिएगा। वो एक में जिसमें जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट कंडक्टर के लिए दे रखा है एनर्जी बैंड गैप, सेमीकंडक्टर के लिए थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से लेसर दे रखा है, और इंसुलेटर के लिए more than three electron volt वाला डायग्राम जो है वो याद कर लो, वो आ सकता है। अगर ये ऊपर दिया हुआ है तो वो वाला सवाल पक्का आने के चांसेस बन गए हैं।
ठीक है, नीचे अगर ये दिया हुआ है तो फिर आपके पास में पी एन जो जंक्शन डायोड है उसका प्रोसेस आएगा, फॉर्मेशन प्रोसेस आएगा, मतलब डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट वाला आ सकता है। ठीक है, अदरवाइज फिर working forward bias and reverse bias. ठीक है, ये अच्छे क्वेश्चन है। रेक्टिफायर भी एक अच्छा सवाल है। तो ये तीन सवाल यहाँ से याद करना चालू कर दो। ये मेरे को नहीं लगता कि चार नंबर के सवाल में इतना रेलेवेंट है। ठीक है, हाँ आप देख सकते हैं कि एन प्रकार का चालक किसे कहते हैं, आप सभी को पता है एन टाइप सेमीकंडक्टर क्या होता है। एन टाइप इम्प्योरिटीज़ कौन सी हो गई, डोनर टाइप इम्प्योरिटीज़ को मिक्स करो तो बन जाएगा, मतलब पेंटावैलेंट इम्प्योरिटीज़ को मिक्स करो तो बन जाता है। फिर इनकी कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की मोबिलिटी जो है वो होल्स से ज़्यादा होती है, दैट इज़ वाई इनकी कंडक्टिविटी क्या होती है, ज़्यादा होती है। आप डायग्राम बना करके बताओ उसको। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ अब तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को पता चल गया होगा कि किस तरीके से काम करना है। और भी कोई ऐसा लगे कि हाँ सर यहाँ पे हेल्प चाहिए तो प्लीज़ बताइएगा, मैं कोशिश करूँगा। ठीक है, have a good day and take care.